करते हैं आपकी worksheet नंबर ट्वेंटी सिक्स। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे घन के अभाज्य गुणनखंड। चलिए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो देखिए पहले यहाँ क्या लिखा है, किसी संख्या के गुणनखंड में सभी गुणनखंड अभाज्य होते हैं तो उस उस संख्या का अभाज्य गुणनखंड कहलाते हैं। ठीक है, यानी उदाहरण के तौर पे ये। अब देखिए कहने का मतलब ये है कि जब हम किसी संख्या को तोड़ते हैं, उसके टुकड़े करते हैं, कोई बड़ी संख्या हो, जैसे हम यहाँ देख सकते हैं 500 एक बड़ी संख्या है, जब हमने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा और तोड़ने पर सारे नंबर हमें अभाज्य ही प्राप्त हो, यानी प्राइम नंबर ही प्राप्त हो, तो उनको हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे उसको अभाज्य ही गुणनखंड कहते हैं। तो कहने का मतलब ये कि अब देखिए दो है या पाँच है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने टेबल से आता है। अभाज्य किन्हें कहा जाता है, ऐसे नंबर जो सिर्फ और सिर्फ अपने टेबल से कटते हैं या एक के टेबल से कटते हैं ना। तो देखिए इसी तरह से यहाँ पे आपको अभाज्य गुणनखंड को दिखाया भी गया है कि किस तरह से ये आप कर सकते हैं। जैसे 500 है, इसको दो से करा, पाँच से करा, क्यों दो भी किसी और के टेबल में नहीं आता, ऐसी पाँच भी किसी और के टेबल में नहीं आता, ठीक है ना। चलिए आगे पढ़ते तो यहाँ देखिए लिखा है चिंटू और पिंटू अच्छे दोस्त हैं, दोनों ही आठवीं क्लास में पढ़ते हैं, यानी कि जैसे आप आठवीं क्लास के छात्र हैं ऐसे ये दोनों भी आठवीं क्लास के छात्र हैं। दोनों ही गणित क्लब के सदस्य हैं। स्कूल में अलग अलग क्लब बने होते हैं ना, इसी तरह से स्कूल में गणित क्लब बना हुआ है जिसके ये दोनों सदस्य हैं। शनिवार के दिन दोनों गणित क्लब में भाग ले रहे हैं। उस दिन गणित क्लब में एक <clears throat> एक्टिविटी होने वाली है जिसका क्या नाम है, संख्या के साथ खेलना। तो अब देखिए ये लोग दोनों एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और उस एक्टिविटी में जो मेन टॉपिक है वो क्या है, संख्याओं के साथ खेलना। अब चिंटू क्या कहता है, पिंटू से इस बात पर चर्चा करा। देखिए जब भी हम खास तौर से तब जब हमारी पार्टी वाइज कोई चीज़ होती है, कोई कंपटीशन होता है, तो उसमें हम पार्टी वाले जितने भी मेंबर्स होते हैं वो सब आपस में बैठ के डिस्कशन करते हैं। क्यों? ताकि हम लोग के बीच में अंडरस्टैंडिंग बन सके, है ना। जब हम कोई चीज़ को कोई कंपटीशन में जा रहे हैं तो हम एक दूसरे को कम से कम अच्छे से समझेंगे, तभी तो वहाँ पे हम अपने आप को प्रेजेंट कर पाएंगे, अदरवाइज हम अब फेल होके आएंगे वहाँ से। हम्म, तो वही वो दोनों बच्चे भी आपस में डिस्कस कर रहे हैं ताकि वो लोग जीत के आए। अब चिंटू बोलता है क्या आपको एक बात पता है? पिंटू कहते हैं क्या? चिंटू कहता है देखिए ऐसी बहुत सारी संख्याएं हैं जिनका अभाज्य गुणनखंड करने पर ही एक जैसी, जैसे यानी जो नंबर है उसी जैसी ही तीन संख्या एक बार में आ जाती है। जैसे कि आठ को ले लीजिए, आठ का अगर हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो दो दो और दो आता है। इसका मतलब क्या है कि आठ जो है उसमें दो तीन बार आ रहा है। तो चिंटू कहता है हाँ, इन संख्याओं को हम घात संख्या कहते हैं, यानी कि इन संख्याओं को हम लोग परफेक्ट क्यूब कहते हैं। तो कहता है पिंटू <clears throat> पिंटू कहता तो क्या ये आवश्यक है कि किसी संख्या का अभाज्य गुणनखंड करने के बाद एक ही प्रकार की संख्या आए? तो वो कहते नहीं नहीं ऐसी ज़रूरी नहीं है। अब फिर चिंटू क्या जवाब देते हैं, नहीं नहीं ऐसा नहीं है कि एक ही संख्या है, लेकिन ये है कि अगर कोई ऐसी संख्या है जिसको हम डिवाइड कर रहे हैं और डिवाइड करने के बाद वही संख्या तीन बार आई, जैसे यहाँ देखिए तीन तीन बार आ रही है। जैसे 216 को हमने डिवाइड करा तो तीन तीन बार दो दो संख्या है। अगर ऐसा आता है कि जो भी संख्या आए उसका पेयर तीन बार बने तो उस संख्या को हम लोग क्या कहते हैं? परफेक्ट क्यूब कहते हैं, यानी कि पूर्ण घात संख्या कहते हैं। ठीक है तो आप इस तरह से कर सकते हैं आसानी से। अब यहाँ देखिए आपको अगला क्वेश्चन दिया गया, इसको पढ़ लेते हैं। तो आपका यहाँ पहला इन्होंने एक एक्टिविटी टाइप का दिया है कि संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड निकालिए। तो आपको इसका गुणनखंड निकालना है। चलिए इन चारों का एक साथ गुणनखंड निकालते हैं। पहले आप लोग इसको इस तरह से एलसीएम करना है, आपको गुणनखंड करना है ना, तो एलसीएम इसी तरह से करते हैं आप लोग। तो देखिए इसको करेंगे इस तरह से, ये देखिए, ठीक है। जैसे ही आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका पहले फाइव से जाएगा, फिर दोबारा फाइव से कटेगा, फिर सेवेंटी सेवन से और फिर नाइनटीन से, ठीक है। इस तरह से ये एक आपका हो जाएगा। इस तरह से आप यहाँ पे जो ये वाली डिजिट्स होती है ना, ये इधर की, ठीक है, इनको हम सबको ऐसे गुणा करके यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपका ये वाला था, तो देखिए यहाँ पे लिखा था सत्रह अट्ठाईस है ना, तो इसको जब आप करेंगे एलसीएम तो इस तरह से ये आपका एलसीएम हो जाएगा। अगर आप एलसीएम नहीं आता है आपको करना तो उसके लिए आप दूसरी वीडियो देख सकते हैं एलसीएम कैसे किया जाता है। बाकी आप लोग ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आपको चारों जितने भी थे, चार थे ना, ये चारों देखिए सत्ताईस है तो नौ थी, नौ तिया सत्ताईस हो गया, फिर तीन तिया नौ हो गया और तीन एकम तीन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से ये वाला एलसीएम भी हो गया ना। और ये रहा आपका लास्ट, ये है आपका हज़ार। तो देखिए दो से करेंगे पाँच सौ, फिर उसके बाद ढाई सौ, उसके बाद एक सौ पच्चीस, फिर पच्चीस, फिर पाँच और फिर एक, इस तरह से ये हो जाएगा आपका। तो इस तरह से ये जो इधर के डिजिट है ये आप ऐसे मल्टीप्लाई में लिख लेंगे तो ये भी आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ लिखा है एक ऐसी संख्या जिनके सभी अभाज्य गुणनखंड तीन समूह में होते हैं उन्हें घात संख्या या पूर्ण घन संख्या कहते हैं, ठीक है। यानी कि जो भी हम स्क्वायर मतलब कोई भी चीज़ को अगर हम डिवाइड करें और उसके जो मार्क्स आए वो सेम सेम आए एलसीएम करने के बाद, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, पूर्ण घन संख्या कहते हैं। तीन बार कॉमन है, तीन छः नौ, तीन तीन का सेट बनना जरूरी है। इसी तरह से देखिए यहाँ लिखा है रामू के पास जूते का एक बॉक्स है जिनकी विलाम यानी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई जो माप है वो मेजरमेंट ये है पंद्रह तीस पंद्रह। इस प्रकार वे इस प्रकार के बॉक्स का उपयोग करके एक घन बनाना चाहता है, यानी कि एक क्यूब बनाना चाहता है। तो ये बताइए घन बनाने के लिए कितने बॉक्स की न्यूनतम संख्या आवश्यक होगी। तो देखिए जब हम घनाभ है यानी कि जो आपका आयतन वाला है तो उसको निकालते तो ये निकलता है, उसको रीअरेंज करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि सब तीन तीन के पेयर में, देखिए ये तीन के पेयर में है, ये भी तीन के पेयर में, लेकिन ये दो अकेला है। अब अगर हमें परफेक्ट क्यूब बनाना है तो इसको भी हमें तीन के पेयर में करना चाहिए। अब जब एक दे रखा है तो हमें कितने की और आवश्यकता होगी, दो की। तो वही यहाँ कहते हैं कि हमें दो की ज़रूरत है। इसी प्रकार राम को दो के परफेक्ट उसकी ज़रूरत होगी, यानी चार बॉक्सेस की ज़रूरत होगी। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। चलिए अब आपके क्वेश्चन आंसर से इनको पढ़ लेते हैं। यहाँ आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन सी पूर्ण घन संख्या है, यानी कि कौन सी ऐसी संख्या है जो पूरी तरह से तीन इंटू तीन इंटू तीन, यानी कि कौन सा परफेक्ट क्यूब है, यानी कि जिसमें कोई भी डिजिट हो उसके ऊपर थ्री बने, ठीक है ना। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। तीनों का एक दो तीन चार पाँच, पाँचों का एक साथ पढ़ेंगे फटाफट।
पूर्ण घात या फिर परफेक्ट क्यूब जानने के लिए हमें इन्हें एलसीएम करना पड़ता है। तो ये पहले डिजिट है, इसको हमने यहाँ पे ऐसे एलसीएम करा। तो अगर एलसीएम करने पर ये तीन तीन का जोड़ा बनता है, जिस तरह से आप देखते हैं यहाँ पे हमारे तीन तीन का जोड़ा बन रहा है, ठीक है। देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, तो आप लिख लेंगे हाँ ये पूर्ण घात है, या आप लिख लेंगे इट इज़ परफेक्ट क्यूब, ठीक है, it is perfect cube, C U B E cube, it is perfect cube, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं हाँ ये पूर्ण घात है, या फिर इट इज़ परफेक्ट क्यूब. क्यों? क्योंकि इसमें जो जोड़े हैं वो तीन के पूरे बन रहे हैं, तो ये वाला परफेक्ट क्यूब है। अब इसको देखिए अगर आप, तो देखिए ये वाला आपका परफेक्ट क्यूब नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए यहाँ आपका ये तीन का जोड़ा बना, यहाँ आपका ये तीन का जोड़ा बना, लेकिन ये दो और ये पाँच एक एक्स्ट्रा आपके पास बच गया, तो ये आपका पूरा जोड़ा नहीं है। तो आप इसे लिखेंगे it is, it is not a perfect, P E R F E C T, perfect, और cube, C U B E cube, it is not a perfect cube. या आप ऐसे लिखेंगे यह पूर्ण घात, घा का डंडा था, घात नहीं है, ठीक है, यानी कि ये परफेक्ट क्यूब नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें जो ये मात डिजिट्स हैं ये दो तीन से ज़्यादा है, इसमें जोड़ा नहीं बन रहा। अब आपका ऐसे ही अगला दिया है इन्होंने, देखिए two hundred seven hundred twenty nine दिया है। अब जब आप इसको करेंगे तो देखिए इसको सॉल्व करने पर ये एक जोड़ा बन गया, ये एक जोड़ा बन गया, तो ये क्या है, ये it is a, it is a perfect cube, ये आपका परफेक्ट क्यूब है। लिख सकते हैं आसानी से कि ये परफेक्ट क्यूब है, ये पूर्ण, ये पूर्ण घात है, है ना आसान कर लेंगे आप। जिसमें तीन तीन के जोड़े बनते जाएंगे वे आपका पूर्ण घात होगा, और जिसमें नहीं बनेंगे वे आपका पूर्ण घात नहीं होगा। अब आप इसको देख सकते हैं, इसमें भी आपके तीन के जोड़े नहीं बन रहे हैं, तो देखिए एक ही बन रहा है, ये नहीं बन रहा है, तो ये भी पूर्ण घात नहीं है। इसी तरह से अब आप आगे देख सकते हैं, ये वाला इस क्वेश्चन का लास्ट है, तो देखिए इसमें भी आपको ये पंद्रह छः सौ पच्चीस दिया गया है ना। तो अब जब इसे सॉल्व करेंगे आप तो देखिए ये आपका परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पाँच के दो जोड़े बन रहे हैं, पाँच पाँच के, देखिए है ना। तो आप क्या लिखेंगे, eight I T eight I S is, it is A P E R पर F E C T fact perfect cube, C U B E cube, it is a perfect cube. या ऐसे लिखेंगे यह एक पूर्ण घात है, लिख लेंगे आप आसानी से। चलिए तो अब अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं हम लोग। आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात करें जिन, जिससे इन संख्याओं को गुणा करने पर ये पूर्ण घात बन जाएंगे। यानी वो कौन सी संख्या है कि जिसको अगर हम उससे गुणा करें तो ये पूरी तरह से क्यूब हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि वो कौन सी संख्या है।
अब आपको इस वाले आंसर में क्या करना है, पहले इसका क्यूब बनाना है, ठीक है। जैसे ही आप इसका एलसीएम निकालते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि ये नंबर तो क्यूब है, लेकिन यहाँ पे अगर एक तीन और आ जाए तो ये परफेक्ट क्यूब बन जाएगा, ठीक है। तो आपको बस यहाँ क्या लिखना है कि तीन आपको और लिखना है, ठीक है। जैसे ही यहाँ पे तीन जुड़ता है तो ये तीन तीन के पेयर बन जाएंगे और ये एक परफेक्ट क्यूब हो जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट आप देखें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ दो का तो क्यूब है लेकिन तीन का क्यूब नहीं है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा आपका थ्री। हमेशा याद रखिए जब भी आप सम्स करते हैं तो इस तरह से बराबर का निशान या फिर ये जो एरो है इस तरह से एरो लगाना ना भूलें, इसके आपको मार्क्स मिलते हैं। उसके बाद जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि ये परफेक्ट क्यूब करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो देखिए ये क्यूब है पूरा, तो यहाँ पे आपको एक बार दो और कम से कम दो बार ग्यारह जोड़ना पड़ेगा, तब ये आपका परफेक्ट क्यूब बनेगा। लेकिन इन्होंने कहा है कि छोटी से छोटी संख्या, तो सिर्फ और सिर्फ आपको दो जोड़ना है, ग्यारह को हम ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। जैसे ही आप दो जोड़ लेंगे आपका ये परफेक्ट क्यूब बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसके अलावा यहाँ आपको क्या करना है, यहाँ आपको सात जोड़ना है। जैसे ही आप सात जोड़ते हैं ये आपका परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। सबसे पहले देखिए जब भी आपका इस तरह से क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले आपको ये एलसीएम करना पड़ता है ना, लोएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना पड़ता है। जैसे ही आप एलसीएम निकाल लेते हैं आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये परफेक्ट क्यूब है या नहीं, ठीक है। इसीलिए मैंने ये आपको करके दिखाया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, वरना मैं भी डायरेक्ट आपको बता सकती थी कि ये क्यूब है या ये नहीं है। अब देखिए जैसे यहाँ देखिए ये और ये क्यूब है, लेकिन यहाँ पे आपको दो बार दो ऐड करना पड़ेगा तब जाके ये परफेक्ट क्यूब बन पाएगा, है ना। अदरवाइज ये परफेक्ट क्यूब नहीं है। ये वाले डिजिट 128 जो है ये परफेक्ट क्यूब नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें जो क्यूब के जोड़े निकलने हैं वो पूरे नहीं निकल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ आपको दो बार दो जोड़ना पड़ेगा तब जाके ये आपका परफेक्ट क्यूब बनेगा, ठीक है। तो आप लोग इसे कर सकते हैं। चलिए तो आज की वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.